तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्रेसेंडा सॉल्यूशन लिमिटेड के बारे में। दोस्तों बहुत ही गंदा खेल, बहुत ही गंदा खेल चल रहा है इस शेयर में और पहले ही बोला था बहुत बुरे फंसोगे, सो वही बात होने वाली है। सो मैंने क्या सोचा आज इस पर वीडियो बना दी जाए ताकि कुछ लोग जो बाय करने की सोच रहे हैं वो ना फंसे, और जिन लोगों ने बाय कर रखा है पहले से और अभी तक उन्होंने प्रॉफिट बुक नहीं किया है सो वो भी फंसने वाले हैं। सो वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको इसमें दिखाने वाला हूँ कि गन्ना खेल खेल किस तरीके से चल रहा है, ठीक है। और मालिकों की तरफ से बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, सो वीडियो को पूरा देखिएगा। स्टार्ट करने से पहले जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं, चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपके पास अपडेट आती रहेगी। So let's begin. Cressanda solution, जैसे कि आपको पता चल रहा है, सॉल्यूशन के लगभग ऐसा लग रहा है कि IT sector की कंपनी है, तो लग नहीं रहा है, है ही definitely. Cressanda solution is Indian based company engage in providing information technology, IT sector की कंपनी है। मार्केट कैप है अठारह सौ सत्तावन करोड़ का। दोस्तों स्टॉक का पी देखो छब्बीस हजार पाँच सौ अट्ठाईस, मतलब इतना तो इसने रिटर्न भी दी, नहीं दिया है जितना इसका पीई है। आर ओ ई आर ओ सी बिल्कुल भी नहीं है। बुक वैल्यू 0.61 है, ठीक है। करंट प्राइस चल रहा है 46.6 रुपीज। और कंपनी में कुछ भी फंडामेंटल्स स्ट्रॉन्ग नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नथिंग, there is nothing, ठीक है। तो जहाँ पर कुछ भी नहीं है, यहाँ पर आप देख सकते हो सेल्स कुछ भी नहीं हो रही है। सेल्स कभी जीरो हो जाती है, कभी 0.5, 0.7, 0.2 ऐसा चल रहा है, ठीक है। और नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो नेट प्रॉफिट भी देखो कभी माइनस में, कभी जीरो, कभी जीरो, जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, ऐसा चल रहा है। और यहाँ पर नेट सेल्स की बात करते हैं, मतलब ईयर वाइज देखोगे ना तो ईयर वाइज भी कुछ भी नहीं है, देख सकते हो आप, कोई ग्रोथ नहीं है। मार्च 2010 में भी 1.41 करोड़ की सेल्स थी, उसके बाद मार्च 2012 में 7.86 की, अ, करोड़ की सेल हुई थी, और उसके बाद देख सकते हो जीरो चल रहा है, बिल्कुल भी जीरो, सब कुछ जीरो और कोई ग्रोथ नहीं है। और यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करते हो तो वो भी देखो कभी माइनस में है, कभी प्लस में है, कभी जीरो, ठीक है। तो ये बहुत ही गंदा खेल चल रहा है। बैलेंस शीट में देखोगे रिजर्व कंपनी के पास माइनस में चल रहा है, बोरोइंग कंपनी के पास जीरो रुपए की भी नहीं है। बस यही आपको इस चीज़, इस कंपनी में एक पॉजिटिव चीज़ देखने को मिल रही है। बाकी बहुत ही बुरी, मतलब बहुत बुरी तरीके से आप लोग फंस सकते हो इसमें। सो आपको वीडियो को पूरा देखिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्रमोटर्स धीरे-धीरे माल बेच के निकल रहे हैं, यही सबसे बड़ी अपडेट है। जब कंपनी के मालिकों के पास सारी इन्फॉर्मेशन होती है, कंपनी को पता होता है कि हम क्या कर रहे हैं, हमारा मैनेजमेंट क्या कर रहा है, हमारी क्या ग्रोथ है फ्यूचर में, हमारी क्या प्लानिंग है, क्या क्लाइंट्स हैं, क्या कस्टमर है, क्या सेल्स है, क्या बिजनेस है, ठीक है। सो तीस पॉइंट वन फोर से आप देख रहे हो कंटिन्यूसली प्रमोटर्स ने दो सितंबर 2021 में एकदम से होल्डिंग घटाई 8.42 और मार्च 2020 में इसी क्वार्टर में 0.10, मतलब 1% से ज़्यादा की होल्डिंग बेच दी। डीए वालों के पास बहुत कम माल है और पब्लिक के पास देखोगे आप तो कंटिन्यूसली इसमें माल बढ़ता गया है 9.99। सो आपको फंसना नहीं है। मैं आपको एक बार चार्ट ले चलता हूँ, जिन लोगों के पास ये शेयर है होल्ड मरना होल्ड नहीं करें, उसको मौका पाते ही निकल लें इसमें से। क्या समझे, मौका पाते ही निकलना है। लोअर सर्किट लग गया है, मैं आपको हमेशा बोलता हूँ दोस्तों, कि कभी भी पैनी शेयर में ज़्यादा लालची नहीं बनना चाहिए, इमोशंस को कंट्रोल में रखो। शेयर मार्केट में अगर आ रहे हो तो दिल की नहीं सुनना है आपको, दिमाग से खेलना है। कितना दिमाग से खेलना है, दिल की नहीं सुनना है। दिल हो सकता है आपकी इमोशंस को इतनी हो जाए कि आपकी कंट्रोल ना हो पाए, तो आपको क्या करना है, आपको ज़्यादा लालची नहीं बनना है। एक साल में इसने तेरह हज़ार दो सौ चौदह परसेंट का रिटर्न दे रखा है, लेकिन किस बेस पर दिया है? क्या कंपनी की कोई सेल्स है, कोई नेट प्रॉफिट है? कुछ भी नहीं है। तो फिर किस बेस पर? यही है ऑपरेटर्स का गंदा गेम दोस्तों। सो मैं आपको इसी चीज़ से बचाना चाह रहा हूँ। और इसमें आप देख सकते हो एक साल में इसने इतना रिटर्न दे रखा है। और फाइव ईयर का मैं सॉरी मैक्सिमम चार्ट देखता देखते हो आप तो इसमें देखोगे ऐसा इसमें कई बार हुआ है, ऑपरेटर्स का गेम कई बार हुआ है, कई बार देख सकते हो नीचे हाई नीचे हाई नीचे हाई नीचे हाई। सो इसमें बहुत सारे लोगों का पैसा फंस जाता है, ठीक है। सो आपको क्या करना है, पेनी शेयर में आपको ज़्यादा पैसा नहीं लगाना है एक तो, और जब आपका प्रॉफिट हो जाए, पैसा आपका दो तीन गुना हो जाए, तो आपको अपना कैपिटल सेव करना, सबसे पहले प्रॉफिट बुक करना, ज़्यादा लालची नहीं बनना है। फिर भी आपके अंदर से ज़्यादा लालच आ रहा है कि नहीं शेयर भाग रहा है, हम सारे को नहीं बेचेंगे, तो आपको क्या करना है, मान लीजिए आपने दस पंद्रह बीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए हैं, तो सबसे पहले आप उसको बचाओ। क्या उसको बचाओ? मान लीजिए आपने दस हज़ार रुपये लगाए थे, क्योंकि इस कंपनी ने एक साल में, आप देखो एक साल में तेरह हज़ार दो सौ चौदह परसेंट का रिटर्न दे रखा है। इसका मतलब पैसे को तेरह सौ गुना कर रखा है। कितना? तेरह सौ गुना। अरे आप अपने पैसे को चार पाँच गुना हो जाए तो अब कुछ प्रॉफिट बुक कर लो, कुछ शेयर छोड़ दो, कुछ पैसा लगा छोड़ दो, ताकि आप क्या है कि मतलब पूरे तरीके से तो नहीं फंसोगे ना, ट्रैप तो नहीं होगे, वरना आप ट्रैप्ड हो जाओगे बहुत तरीके से, बहुत बुरे तरीके से। और यहाँ पर ना आप देख सकते हो, यहाँ पे इस जगह पे पहले इसने काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के दिया है। यहाँ पे पिछली बार कई बार ऐसा हुआ, देखो सात सौ आठ सौ परसेंट का रिटर्न, उसके बाद गिरावट, ठीक है, ये यहाँ पे गिरावट, उसके बाद फिर रिटर्न निकाल के दिया, ये अच्छा था यहाँ पे, उसके बाद फिर गिरावट, ठीक है। तो ऐसा इसमें चल रहा है। सो आपको क्या करना है, अभी बाइंग बाइंग तो करना ही नहीं है बिल्कुल भी। प्रमोटर्स ने सारी होल्डिंग बेच दी है, बाय तो करना भी नहीं है बिल्कुल भी। और यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि आप इसमें ट्रैप्ड हो जाओ और बहुत ही हाई पर चल रहा है, आपको बिल्कुल भी बाय नहीं करना है इस जगह पे, ठीक है। मैं आपको बोल रहा हूँ बार बार। और अभी आपके पास अगर प्रॉफिट में हो, अब अगर आप प्रॉफिट में हो, ठीक है, और आपने अभी प्रॉफिट बुक नहीं कर पाया तो अभी तो लोअर सर्किट लगा हुआ है। अगर थोड़ी सी भी मतलब बीच में ये मतलब अपॉर्चुनिटी देता है, अगर प्लस में आता है, ये अपर सर्किट में आता है, तो प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा, लालच नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। तो यही था वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं भूलिएगा। आपके एक चैनल सब्सक्राइबर का मुझे वेट रहेगा, जिससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। So thanks for watching and subscribe now.